हेलो स्टुडेंट्स, आज मैं आपके लिए एक नियू वीडियो लेकर आई हूँ, इंग्लिश इडर में लेसन नमर टैन की, हाई नो हम इसका पहले एक वीडियो बना चुके हैं, जिस पर हमने फर्स पार्ट डिसकस कर रहा था, राजा ने क्या क्या क्लेक्ट कर रहा था मैच बॉक्स, थ्रेड, रबर बेंड, सेफटी पिन, पैबल, है ना, ये सब चीजे राजा ने कलेक्ट करते हो, वो सारी यूज में आई राजा के, कैसे यूज में आई, वो अब हम जानेंगे, वैं राजा वैंट इन्टू दा क्लास्रूम, दा फर्स पर्स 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 प पहली बार क्लास में घुस रहा है, मतलब स्कूल में जाता है क्लास्रूम के अंदर, तो जो पहला पर्स उसे देखता है, वो होती है, मिस माया, उनके टीचर, वो क्या कर रही होती है, प्लांट इसको पानी दे रही होती है, क्या दे रही होती है, पानी, एंड वेड, वन ओ आपने वह वीडियो देख ली होगी सब रेसेंट करते कि फर्स परसंड जो था राजा ने मिला दिखा था क्लास रो में वो ती मिसमाया और मिसमाया प्लांट्स को पानी दे ली ती वो क्या कहते है प्लांट्स बहुत बढ़े हो गए है और हमें इसे न एक स्टिक के साथ बांधना होगा तक यह गिरते बरते ना रहे है इधर उदर ना लटके तो हमें इसे बांधना पड़ेगा जो राजा कहता है you can tie them with my string जो राजा को string मिली थी वो कहता है इस thread से आप बंद लो string से तो मिसमाया के just the things हाँ यही तो चीज़ चाहिए थी thank you बोलती है मिसमाया नरेटर मिसमाया use the string to tie the plants to a stick after that लीना's skirt strap गें लूज अब मिसमाया जब string tie कर देती है प्लांट के stick के साथ उसके बाद लीना की just skirt होती है वो उसका strap लूज हो जाता है तो मिसमाया कहती है we will mandate समाओ हमें इसे किसी जीसा ठीक करना होगा तो राजा कहता है you can pin it together with my safety pin आप मेरी safety pin यूज कर लो इसको pin कर दो so मिसमाया बोती just the thing हाँ यही चीज़ थी जो मुझे चाहिए थी आगे देखें नरेटर क्या बोल रहा है नरेटर में समाया पिंड लीना's skirt strapped to the skirt with राजा's safety pin then मेरी felt a bit sick she said she felt too hot and had a headache अब में समाया पिंड लगा देती यह लीना के skirt में अब उसके बाद राजा के पास जो एक shiny safety pin यूज करके वो skirt में पिंड लगा देती यह लीना पी अब माय उसके बाद जो मेरी नाव के बच्चा होता है उनकी क्लास में वो थोड़ा sick feel कर रहता है light मतलब उसके सर में दर्द हो रहा है बुखार सा ऐसा फैल हो रहा होता है बहुत गरम हो रहा होता है head उसका सो में समया उसे बहुती है sit down and rest your head on the table you will feel better में समया बहुती है तुम sit बैठ जो और rest करो head table पे head down कर लो ताक्कि तुम्हें better feel तो राजा बहुता है you can put my nice smooth pebble next to your head if you like तो राजा कहता है मेरे पास एक smooth pebble है तुम अपने इसके head के निचे रख लो तो तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा Miss Maya Votie just the thing हाँ यही चीज थी जो सही है मतब काफी better feel कराएगी किसको Mary को narrator Mary thought that अब आपको दिख रहा होगा Mary thought that was a good idea too she held the cool flat pebble next to her hot forehead it cheered her up a lot during play time early's tooth game Mary क्या करता है वह जो pebble होता है अपने head के पास रख लेता है काफी अच्छा feel होता है better feel ठंडा ठंडा लगता है उसे अब खेलने के time पे क्या होता है अली नाम का एक boy होता है इसका dart तूट जाता है क्या तूट जाता है dart so Miss Maa कहते है taking it home to show your mother घर ले जा और अपनी मदर को दिखाना Miss Maa ने बोल क्या दिखाने को का tooth किसका तूटा था tooth Ali का किसका तूटा था dart Ali का तूटा था तूटा था अली का तूटा था जो मार्चेस की डिप भी खाली थी ना क्याता है इसमें रख दो अगर तूम्हारे को सही लगे तो तो अब देखो आपको picture में भी आपे show रहा होगा कि आपने अली क्या कर रहा है अपना दात match box में रख रहा है राजा की है ना तो क्या करा यह चीज भी राजा की यूज हो गए जो उसने वे राष्टे में से आते आते उठाई थी सो आफ्टर देट मिस माय बोलती है हाँ यही चीज है जो यूस्फुल है काफी सज्जो दान्त को खोने नहीं देगी अब आगे नारेटर बोल रहे हैं अली पोटेज लेटर वाइड बेबी तूट इंटू राजा स्क्लीन मैच बोक्स अब थोड़ी दिर बात क्या होता है वो सारे बच्चे प्लेगराण में जाते हैं मिस माया उन्हें शो करते हैं कि हॉपस कोच कैसे कलते हैं जैसे शापू आप खेलते हो न कैसे खेला जाता है मिस माया वो सिखाती है बच्चों को बड़ मिस माया के कहती है first you have to write number on the payment in the squares brother I have not bought any chalk outside with me could you go inside and get me a piece Raja so क्या होता है पहले Miss Maya बोलती है कि हमें in squares box जो है न है यह फिर number लिखने होते है तो एक बच्चा बोलता है मैं तो चौक लाना भूल गया अंदर से क्या Raja तुम लियाओगे चौक तो Raja कहता है you can use my bit of red brick if you like तो कहता है मेरे पास लाल eat का टुकडा है अगर तुम इसका use करना चाहो तो यह कर लो तो Miss Maya कहती है हाँ यह तो usable है I will write the number in red कि मैं red color से number लिख दोगी तो यही चीज थी जो use हो गई eat so narrator कहता है I wonder if you know what Raja had left in his pocket now मैं बहुत चौकी बहुत चौकी बहुत चौकी वंडर हूँ कि अब राजा के इचेम में क्या कुछ रह रहा है जो भी चीज सी सब कुस तो use हो गई आप बताओ क्या राजा के pocket में कुछ ऐसी समान रह रहा है क्या जो अभी तक राजा नहीं यूज ना कराओ अगर रह रह रहे है तो पहले वीडियो को पॉस करो और कमेंट सेक्शन बताओ कि यह सब क्या चीज है जो राजा की रह रही है तो अब हम आवे देखते हैं अब everyone came in door after that कें के बाद सब क्लास में आ जाते हैं Today's was राजा स्टर्न पर पिंटिग अब आज ती राजा की तर्न पिंटिग करनेगी When it was finished Miss Maya held it up for everyone to see Raja showed them his picture of Batman and Robin in the Batmobile Everyone thought it was a great picture Miss Maya rolled it up carefully and gave it to Raja to carry home Raja took the strong thing rubber band out of his pocket Miss Maya held him but put it around his lovely picture तो क्या होता है अब बच्चे सब खेर के अंदर आ जाते क्लास में अब आज ना राजा की टंथी पेंटिंग करने की तो राजा जब पेंटिंग फिनिश करता है तो मिस माया उस उठा के सब को दिखाती है सब बच्चों को राजा शो करता है कि मैंने क्या बनाया है इसने क्य मोबाइल के अंदर ठीक है तो सबको बहुत अच्छी लगी बहुत सुन्दर लगी आप दिखाने के बाग मिसमारी ने क्या करा पिक्चर को रोल करा केरफुली एंड इसको दे दिया राजा को कि ले जाओ इसे घर अब अपने तो राजा के पास जो रबर बैंड अभी रबर बच रहा है ना जिन जिल मत चुने में रबर बैंड कमें सेक्षिन मेंसिस कर रहा है उनके आंसर बिल्कुल करेक्ट है सो जो रबर बैंड बच रहा था उसने क्या करा मिस्टीचर की हैल्प से वो रबर बैंड उसे अपनी पेंटिंग को जो उसने फोल्ड करी थी उस पे ल ले जा सके यहां पर आपकी स्टोरी होती है खतम लेसर नमबर टेन जिसका नाम क्या है राजा यूजफूल कलेक्शन आपको भी पसंद आई होगी काफी इंट्रस्टिंग स्टोरी थी है ना जो स्टार्टिक में उसने बताए कि क्या क्या चीज़े कलेक्ट करी तब तक तो मैं बिल्कुल नहीं लग रहा था कि इन चीज़ों कुछ यूजब भी हो सकता है ना और जबकि वो सारी छोटी से छोट यूजब ना जाता अगर पढ़ा होता तो तो ऐसी राजा को जो जिस बस दिखरी थी अच्छी वो रखते जा रहा था रखते जा रहा था और वो सारी चीज़े उसके उसे यूजब हो गई राजा की तो यह था आपका लास लेसन और यहीं पर आपकी यह बुक भी डन होती मैं इसको अगर किसी को और लेसन्स देखने नहीं मिल रहे हो तो प्लेइलिस्ट उप्शन में आपको श्चो कर दूगी आप उसमें चेक करेंगे तो आपको सारी वीडियो मिल जाएगी तो थैंक यू फर वाचिंग मैं वीडियो और हाँ अगर यह वीडियो अच्छी लगियो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी थैंक यू